हेलो एवरीवन, इस वीडियो में आप पढ़ेंगे industrial disputes. नेक्स्ट देखेंगे आप इस वीडियो में कौन कौन से टॉपिक्स पढ़ेंगे। तो फर्स्ट है इसका meaning, second definition, objectives, applicability, characteristics और इसके टाइप्स। अब इन सभी टॉपिक्स को हम डिटेल में देखते हैं। फर्स्ट है meaning ऑफ industrial disputes. देखिए industrial dispute होता है क्या, तो ये डिफाइन किया गया कन्फ्लिक्ट है, डिफरेंस है ओपिनियन का मैनेजमेंट और वर्कर्स के बीच में रिगार्डिंग उसके एम्प्लॉयमेंट से। ये डिसएग्रीमेंट होता है एम्प्लॉयर्स और एम्प्लॉयज़ के बीच में। ये रिप्रेजेंट किया जाता है ट्रेड यूनियन के द्वारा, जिसमें कि कुछ इश्यूज होते हैं जिसके लिए डिसएग्रीमेंट होता है। बेसिकली जितना सैलरी या वेजेस डिसाइड किया गया है उससे कम मिल रहा है, वर्किंग कंडीशंस अच्छी नहीं है, इसके लिए disputes या कन्फ्लिक्ट्स होते हैं। industrial dispute के टाइम पे दो पार्टीज इन्वॉल्व होती है जो कि एक दूसरे पे प्रेशर डालती है कि वो उस टर्म और कंडीशंस को माने, और ये disputes में अगर नहीं मानते हैं तो स्ट्राइक्स, लॉकआउट, पिकेटिंग, घेराव्स, कुछ इनडिसिप्लिन्स एक्टिविटीज़ वर्कर्स द्वारा की जाती है। तो ये था इसका बेसिक meaning. नेक्स्ट नेक्स्ट है डेफिनेशन। ये definition industrial dispute act 1947 के सेक्शन नंबर टू के के अंदर दी गई थी, जिसमें कि industrial dispute को डिफाइन किया गया है। कोई भी डिस्प्यूट जो कि एम्प्लॉयज़ या एम्प्लॉयर के बीच में होता है, एम्प्लॉयर या वर्कमैन के बीच में होता है, या फिर वर्कमैन के बीच में होता है, जो कि कनेक्टेड रहता है एम्प्लॉयमेंट से, नॉन एम्प्लॉयमेंट से, एम्प्लॉयमेंट की टर्म और कंडीशन से, लेबर से या किसी पर्सन से। इसमें बेसिकली तीन पार्टीज होती है, एम्प्लॉयर, एम्प्लॉयज़ और वर्कमैन। इन तीनों का आपस में डिस्प्यूट हो सकता है या तीनों का किसी का भी किसी के साथ डिस्प्यूट हो सकता है। नेक्स्ट है objectives of industrial dispute acts. ये एक्ट 1947 में आया था। तो इसका फर्स्ट ऑब्जेक्टिव होता है कि सूटेबल मशीनरी प्रोवाइड करी जाए डिस्प्यूट के सेटलमेंट के लिए, जिससे कि इक्विटी, पीसफुल जस्टिस मेंटेन रहे। सेकेंड, ये प्रमोट करता है, मेजर करता है, सिक्योरिंग करता है एम्प्लॉयर और एम्प्लॉयज़ के रिलेशनशिप को। ये प्रिवेंट करता है इलीगल कुछ स्ट्राइक्स हुई है या लॉकआउट हुआ है तो। वर्कर्स को रिलीफ प्रोवाइड करता है ले ऑफ, रिट्रेंचमेंट या कुछ भी रॉन्ग हो रहा है तो। ये प्रमोट करता है कलेक्टिव बार्गेनिंग को कि लोग आके कलेक्टिवली नेगोशिएट कर सके उनकी क्या डिमांड है, और ये वर्किंग कंडीशंस को इम्प्रूव करता है। और ये अनफेयर लेबर प्रैक्टिसेस जो होती है लेबर्स के साथ जो कुछ गलत हो रहा है उसको अवॉइड करता है, ताकि disputes ना हो, सबको इक्वल राइट्स मिले, वो अपनी बातें रख सके।
तो ये ऑब्जेक्टिव होता है industrial dispute का। नेक्स्ट Applicability कि industrial dispute act पूरे इंडिया में अप्लाई होता है। कोई भी बिजनेस हो, ट्रेड हो, मैन्युफैक्चरिंग हो, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ गुड्स हो, सर्विसेज हो, जहाँ पे कि वर्कर्स होते हैं, एवरी पर्सन एम्प्लॉयड होता है जो भी किसी को हायर करता है। कोई भी पर्सन अगर कॉन्ट्रैक्ट पे लेबर लेके आ रहा है, पार्ट टाइम उसने एम्प्लॉयज़ रखे हैं, क्लर्क हो, स्किल्ड हो, अनस्किल्ड हो, टेक्निकल हो, ऑपरेशनल हो या सुपरवाइजरी वर्क के लिए हो, तो ये सभी पे industrial dispute act अप्लाई होता है। और ये एक्ट मैनेजरियल और एडमिनिस्ट्रेशन में अप्लाई होता है, पर जो व्यक्ति army, navy force, air force और पुलिस ऑफिसर्स, जेल के, उन पे ये अप्लाई नहीं होते हैं। नेक्स्ट नेक्स्ट है industrial dispute के Characteristics. तो फर्स्ट डिफरेंट पार्टीज इन्वॉल्व होती है, जो कि तीन मेनली एम्प्लॉयर्स, एम्प्लॉयज़ और वर्कमैन। तो एम्प्लॉयर्स का एम्प्लॉयर्स के साथ, एम्प्लॉयर्स का वर्कमैन के साथ, वर्कमैन का वर्कमैन के साथ, तो इनमें से किसी का किसी के साथ भी डिस्प्यूट हो सकता है। नेक्स्ट है रिलेशन। ये डिस्प्यूट रिलेटेड होता है वर्कर्स और एम्प्लॉयज़ दोनों के रिलेशनशिप पर बेस्ड होता है। उनके अपॉइंटमेंट, टर्मिनेशन, किसी भी पर्सन की क्या कंडीशंस, एम्प्लॉयमेंट की और वर्क की, उन सबके रिलेशंस को बताता है। अगर गुड रिलेशंस होंगे तो डिस्प्यूट होंगे ही नहीं। नेक्स्ट है फॉर्म्स कि industrial disputes में डिफरेंट फॉर्म्स होते हैं। जैसे industrial disputes में डिफरेंट तरह की एक्टिविटी कर सकते हैं, स्ट्राइक कर सकते हैं अगर उनकी डिमांड फुलफिल नहीं होती है या डिस्प्यूट हुआ तो लुकआउट कर सकते हैं वर्कर्स, घेराव कर सकते हैं। तो ये कुछ टेक्निक्स वो अप्लाई करते हैं। नेक्स्ट है ओरल या रिटन। Industrial disputes को रिटर्न होने की ज़रूरत नहीं होती, ये ओरल भी हो सकता है कि पता होता है एम्प्लॉयर्स को या मैनेजमेंट को कि डिस्प्यूट हुआ है। तो ये कुछ Characteristics, इसी में आगे और Characteristics है। नेक्स्ट है कि industrial dispute क्या होना चाहिए, रियल होना चाहिए। ये वर्कर्स के एम्प्लॉयमेंट से रिलेटेड है, उनके टर्मिनेशन से रिलेटेड है, एम्प्लॉयमेंट की क्या कंडीशंस है, क्या मैटर्स है, पर्सनल लाइफ कैसी है वर्कर्स की, इन सभी चीज़ों से डिस्प्यूट होता है। नेक्स्ट है सब्सटेंशियल इंटरेस्ट। यहाँ पे इंटरेस्ट की बात की जा रही है तो industrial dispute में किसी एक पार्टी का इंटरेस्ट होता है। एम्प्लॉयर हो सकते हैं मतलब कि मैनेजमेंट, या फिर वर्कर्स हो सकते हैं। हो सकता है कि मैनेजमेंट को चाहिए कि प्रोडक्शन टेन परसेंट से इंक्रीज़ हो, इसलिए डिस्प्यूट हुआ हो, या फिर वर्कर्स को चाहिए कि उनकी सैलरी टेन परसेंट से इंक्रीज़ हो, कोई भी इशू हो सकता है। तो दोनों पार्टीज़ में से किसी इंटरेस्ट के लिए डिस्प्यूट होता है। नेक्स्ट नेक्स्ट है रिलेटेड टू इंडस्ट्री। जो भी disputes हुआ है वो industrial dispute तब होगा जब वो इंडस्ट्री से रिलेटेड होगा, जो भी इंडस्ट्री के फंक्शन से उससे रिलेटेड होगा। डिस्प्यूट इंडस्ट्री से बिलोंग करना चाहिए, क्योंकि किसी पर्सनल इशू को सॉल्व करने के लिए industrial dispute नहीं बोलेंगे, किसी के फैमिली में इशू हो, पर अगर इंडस्ट्री से रिलेटेड है, उनके वर्क से रिलेटेड है, एम्प्लॉयमेंट से रिलेटेड है, वो काम कर रहे हैं, तो उसको हम industrial dispute बोलते हैं। नेक्स्ट लास्ट है क्लेरिफिकेशन कि industrial dispute जो होता है वो रिलेटेड मैटर्स पे होता है। ये ट्रांसपेरेंट केस होता है जिसमें कि सेटलमेंट पॉसिबल नहीं होता, इस मैटर को फाइंड करना पड़ता है कि क्या दोनों पार्टीज़ के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट किया जा सकता है, उसको पूरी क्लियरली तरीके से समझें और फिर उसको सेटलमेंट करना चाहिए ताकि दोनों पार्टीज़ सेटिस्फाइड हो और डिस्प्यूट को ख़त्म किया जा सके। तो ये थे कुछ Characteristics of industrial dispute. तो इस वीडियो में आपने देखा industrial disputes का मीनिंग, डेफिनेशन, Objectives, Applicability और Characteristics. Industrial disputes आपने देखा था कि बेसिकली disputes हो जाता है किसी भी चीज़ में, इंटरेस्ट में डिसएग्रीमेंट हो जाता है दो पार्टीज़ के बीच में इंडस्ट्री के अंदर। डेफिनेशन जो कि industrial dispute act 1947 section 2 के के अंदर थी। नेक्स्ट है Objectives की industrial disputes का ऑब्जेक्टिव क्या है कि अनफेयर लेबर प्रैक्टिसेस को प्रोटेक्ट कर सकें, गुड वर्किंग कंडीशंस दें, लेबर्स या वर्कर्स को उनके राइट्स मिले। तो ये कुछ Objectives होते हैं। नेक्स्ट है कि Applicability कि industrial disputes सभी बिजनेसेस, मैन्युफैक्चरिंग, ट्रेड, डिस्ट्रीब्यूशन सभी जगह पे अप्लाई होता है, एक्सेप्ट इंडियन गवर्नमेंट के navy, army force, air force को छोड़ के। नेक्स्ट है Characteristics की ये रियल होना चाहिए, ओरल या रिटर्न होना चाहिए, इसका कोई फॉर्म होना चाहिए और ये क्लियर होना चाहिए। ये कुछ Characteristics थे। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, और किसी टॉपिक्स पे वीडियो चाहिए तो आप कमेंट कर सकते हैं। Causes of industrial disputes के रीज़न आप नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। Thank you.